हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आशीष मोटो में। आज हम बात करने वाले हैं सब कॉम्पैक्ट एसयूवी segment की सबसे चीपेस्ट कार Nissan Magnite के बारे में। प्राइस स्टार्ट होता है मात्र छह लाख रुपए एक्स शोरूम से और टॉप चला जाता है ग्यारह लाख सत्ताईस हजार एक्स शोरूम तक। और अभी आपके सामने सबसे बेस एक्सी वेरिएंट ही खड़ा हुआ है, छह लाख रुपए एक्स शोरूम और लगभग सात लाख रुपए की आपको ये ऑन रोड लखनऊ पड़ने वाली है। तो इतने पैसों में क्या कुछ देता है निसान इसके अंदर, आज उसी के बारे में हम कंप्लीट डिटेल में बात करने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं इसके सेफ्टी रेटिंग से। तो इसको मिल रखी है ग्लोबल एनकैप के अंदर 4 स्टार की सेफ्टी रेटिंग, तो काफी सेफेस्ट एसयूवी आपके लिए रहने वाली है। इंजन आपको मिलते हैं दो तरह के, 1 लीटर का नेचुरल और 1 लीटर का टर्बो। लेकिन सबसे बेस में आपको सिर्फ 1 लीटर का नेचुरल पेट्रोल ही मिलेगा। 72 bhp की पावर और 96 एनएम का टॉर्क निकालता है। 18 से 19 किलोमीटर पर लीटर तक का आपको मिल जाता है माइलेज। ऑटोमेटिक, मैनुअल, सीवीटी तीन तरह के ट्रांसमिशन मिलते हैं, लेकिन एक्सी में सिर्फ आपको मैनुअल और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन देखने को मिल जाएगा। 2 साल और 50,000 किलोमीटर की वारंटी मिलती है, आप इसको एक्सटेंड भी करवा सकते हैं। इसके अंदर जो वेरिएंट आते हैं एक्सी, एक्सएल, फिर आता है एक्सवी, xv premium, बाकी एडिशंस भी आते हैं जैसे कि गेजा एडिशन, क्यूरो एडिशन और रेड एडिशन। की की बात की जाए तो सबसे बेस वेरिएंट है भाई, तो जाहिर सी बात है यहाँ पे नॉर्मल सी आपको बेसिक की मिलेगी, कोई आपको रिमोट सेंटर लॉकिंग की नहीं मिलने वाली है, आप इसमें बाद में लगवा सकते हैं। अब चलिए बात करते हैं गाड़ी के एक्सटीरियर से, फिर चलेंगे इसके इंटीरियर के अंदर। तो फ्रंट से देख के बिल्कुल भी नहीं लगता कि सबसे बेस वेरिएंट है। सेंटर में आपको मिलती है निसान की ब्रांडिंग, निसान का लोगो, डोमिनेटिंग ग्रिल है क्रोम ट्रीटमेंट के साथ में। बेस से लेकर टॉप, टॉप तक आपको यही ग्रिल मिलेगी। टॉप में जाएंगे तो वहाँ पे आपको 360 डिग्री कैमरा जरूर देखने को मिल जाएगा। हेलोजन में आपको मिलते हैं हेडलैम्प्स, बगल में टर्न इंडिकेटर की प्लेसमेंट है। नीचे आपको कोई डीआरएल वगैरह नहीं मिलने वाले, यहाँ पे एल शेप में ये क्रोम ट्रीटमेंट दिया जा रहा है, कोई फॉग लैम्प्स नहीं मिलेंगे आपको, बाद में इसमें लगवाना पड़ता है। सामने बैठने के पे ऐसा कुछ आपको पूरा फ्रंट फेसिया नजर आएगा। ग्राउंड क्लियरेंस सुन लो 205 मिलीमीटर का है, मतलब देख रहे हो ना, एक छोटी सी कार के अंदर आपको यहाँ पे 205 मिलीमीटर का ग्राउंड क्लियरेंस मिल रहा है। यहाँ पे आपको डुअल वाइपर विद वॉशर का सेटअप। अगर रूफ की बात की जाए तो यहाँ पे आपको रूफ रेल्स और पीछे आपको कोई एंटीना वगैरह नहीं मिला है, जाहिर सी बात है यहाँ कोई ऑडियो सिस्टम नहीं मिलता है। अब बात करते हैं इसके साइड प्रोफाइल की, तो उनतालीस सौ चौरानवे एम एम लेंथ है, सत्रह सौ अट्ठावन एम एम इसकी विड्थ है और पंद्रह सौ बहत्तर एम एम आपको हाइट देखने को मिल जाती है। बेस वेरिएंट में आपको 16 इंच के स्टील व्हील दिए जा रहे हैं। व्हील कवर्स आप इसमें बाद में लगवा सकते हैं, टॉप में जाएंगे तो वहाँ पे आपको अलॉयज मिलेंगे 16 इंच के ही। यहाँ पे देख लीजिए सीएट के टायर हैं और जो सेक्शन मिल रहा है one ninety five sixty R sixteen का। ऊपर आपको काफ़ी चौड़ी सी यहाँ पे क्लैडिंग वगैरह दी जा रही है। फेंडर पे आपको मिलती है टर्न इंडिकेटर की प्लेसमेंट। ऊपर देखेंगे तो यहाँ पे Nissan Magnite की बैजिंग देखने को मिल जाएगी। मैट फिनिश में इसके आउटसाइड मिरर्स हैं जो कि manually adjustable and manually foldable हैं। यहाँ से आप इनको एडजस्ट कर सकते हैं, आपको लीवर सा देखने को मिल जाएगा, कोई बटन वगैरह नहीं दिया जा रहा है। ये रहा इसका फ्रंट डैशबोर्ड जो कि डुअल टोन कलर में, कोई ऑडियो सिस्टम आपको नहीं मिलेगा, आपको इसमें बाद में लगवाना पड़ेगा। बॉडी कलर डोर हैंडल्स हैं, बी पिलर आपको मिलता है मैट फिनिश में। रियर में डम और फ्रंट व्हील्स में आपको मिलेंगे डिस्क ब्रेक एंड पीछे भी आप पूरे में क्लैडिंग वगैरह देख सकते हैं। अब आ जाते हैं इसके रियर प्रोफाइल में। तो रियर में एक चीज़ आप नोटिस कर रहे होंगे, पहले सबसे बेस से डिफॉगर वाइपर आता था, लेकिन अब जो है कंपनी ने उसको हटा दिया। यहाँ पे डिफॉगर और वाइपर मिसिंग है। ऊपर से स्टार्ट करें तो यहाँ पे आपको रूफ रेल्स, एंटीना वगैरह आप इसमें बाद में लगवा सकते हैं। यहाँ पे स्पॉइलर है, हाई माउंट शॉप लैंप है, यहाँ पे डिफॉगर वाइपर आप, आपको नहीं मिलने वाला है Nissan Magnite के अंदर, जो सबसे पहले बेस से मिलता था।
एंड यहाँ पे निसान की ब्रांडिंग, निसान का लोगो, magnite की बैजिंग। एंड बात की जाए इसके टेल लैम्प्स की, जो एस शेप में रहने वाले हैं, टर्न इंडिकेटर और रिवर्स लाइट की प्लेसमेंट आपको यहीं पे देखने को मिल जाती है। बाकी नीचे बढ़ेंगे तो यहाँ पे आपको मिलते हैं चार रिवर्स पार्किंग सेंसर, चार पॉइंट्स आप देख सकते हैं। यहाँ पे रिफ्लेक्टर्स की प्लेसमेंट है। नीचे का पूरा suspension setup, exhaust tail pipe आप देख सकते हो। अगर राइट साइड की तरफ बढ़ें तो उधर आपको मिलता है फ्यूल फिलर कैप, यहाँ से डलवाएंगे पेट्रोल, 40 लीटर की आपको मिल जाती है टैंक कैपेसिटी। अब चलिए इसका बूट ओपन करते हैं और आपको दिखाते हैं इसका बूट स्पेस। तो यहाँ पे मिलेगा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक बटन। अगर स्पेस की बात की जाए तो 336 लीटर का बूट स्पेस मिलता है Nissan Magnite के अंदर। नीचे देखेंगे तो यहाँ पे मिलेगा स्पेयर व्हील, टूल किट वगैरह सब कुछ आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है। 15 इंच का ये स्टील व्हील रहने वाला है, एक साइज छोटा। 100% फोल्डेबल सीट्स हैं। पार्सल ट्रे आप इसमें बाद में लगवा सकते हैं, आपको लगी हुई नहीं मिलेगी। और ये लीवर से मिलते हैं इनको फोल्ड करने के लिए, दो दो हेडरेस्ट हैं जो कि एडजस्टेबल रहने वाले हैं। आप चलिए बूट को कर देते हैं बंद और चलते हैं इसके रियर सीट्स की तरफ। Rear seating comfort, leg room, head room पूरा बैठ के अच्छे से देखेंगे तो भाई ये रहा इसका डोर ट्रिम जो कि डुअल टोन कलर में है। ऊपर देखेंगे तो यहाँ पे आपको मिलता है ये लॉक अनलॉक का लीवर, डोर ओपनर, पाउंडो के कंट्रोल, सिल्वर फिनिश, यहाँ पे फैब्रिक फिनिश, नीचे स्पीकर के लिए जगह है। यहाँ पे आपको काफ़ी बढ़िया बॉटल होल्डर देखने को मिल जाएगा। दो दो हेडरेस्ट हैं जो कि एडजस्टेबल रहेंगे। फैब्रिक की सीट्स हैं, आप इसमें बाद में सीट कवर लगवा सकते हैं। एंड पूरा लेग रूम आप देख पा रहे होंगे। अब चलिए अंदर बैठ के पूरा स्पेस देखते हैं। तो अंदर बैठने के बाद इतना कुछ नी रूम मिलेगा, लेग रूम देख लीजिए, अंडर थाई सपोर्ट भी आपको ठीक ठाक दिया जा रहा है इस segment के हिसाब से। आगे वाली सीट मैंने अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर रखी है, यहाँ पे कोई एसी वेंट्स नहीं मिलेंगे, अच्छा खासा स्पेस है। ये अंदर का इंटीरियर, यहाँ पे ग्रैब हैंडल, कोट हुक, दो दो हेडरेस्ट जो कि एडजस्टेबल रहने वाले हैं। यहाँ पे ऊपर आपको मिलती है रूफ लाइट जो कि हेलोजन में रहेगी। फ्रंट डैशबोर्ड देख लीजिए, ऐसा कुछ आपको मिलेगा डुअल टोन कलर में। सामने आपको कोई ऑडियो सिस्टम नहीं दिया जा रहा है। ये इसका मैनुअल ट्रांसमिशन है, लेकिन सबसे बेस को आप ऑटोमेटिक में भी ले सकते हैं, ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। अब चलते हैं इसके फ्रंट ड्राइवर सीट पे, वहाँ पे बैठ के सारी चीज़ें कवर करते हैं। तो ये रहे बॉडी कलर डोर हैंडल्स। अगर डोर ट्रिम की बात की जाए तो ऐसा कुछ आपको मिल जाता है पूरा डुअल टोन कलर में। ये इसका है ओ के कंट्रोल्स, डोर ओपनर, चारों पाउंडर के कंट्रोल, सिल्वर फिनिश, यहाँ पे फैब्रिक फिनिश, ऊपर आपको लॉक अनलॉक का लीवर, नीचे स्पीकर के लिए जगह, यहाँ पे आपको काफ़ी अच्छा सा स्पेस देखने को मिल जाएगा। फ्रंट कैबिन में इतना कुछ स्पेस है। आगे वाले जो हेडरेस्ट हैं उनको भी आप एडजस्ट कर पाओगे। ये रहा इसका फ्रंट डैशबोर्ड और ये रही इसकी फैब्रिक की सीट्स। अभी ओपन करके दिखाता हूँ। तो ऐसे कुछ आपको मिलती है डुअल टोन कलर में, टेक्सचर भी काफ़ी अच्छा सा है, अंडर थाई सपोर्ट भी आपको काफ़ी बढ़िया मिलेगा। एंड यहाँ से रिक्लाइन कर सकते हैं। नीचे आपको fuel cap opener, manual A B C pedals, यहाँ पे ट्रैक्शन का बटन, हेडलाइट लेवलर और ये रहे इसके एसी के वेंट्स। अब चलिए अंदर बैठते हैं और अंदर से बैठ के सारी चीज़ें कवर करते हैं। तो फ्रंट ड्राइवर सीट पे बैठने के बाद ऐसा कुछ आपको पूरा नज़र आने वाला है इसका फ्रंट डैशबोर्ड। ये रही इसकी नॉर्मल सी की, जिसको हम लगाएंगे यहाँ पे और ऑन करते हैं इसका इग्निशन। तो इग्निशन को ऑन करते ही आपको मिलेगा फुली डिजिटल क्लस्टर, देखने में काफ़ी बढ़िया लग रहा है बेस वेरिएंट के हिसाब से। एक तरफ आपको मिलता है आरपी मीटर, एक तरफ इंजन टेम्परेचर, फ्यूल गेज, बीच में आपको एमआईडी, जिसके अंदर आपको स्पीडोमीटर और बहुत सारी इन्फॉर्मेशन देखने को मिल जाती है। Trip A, trip B, mileage, range वगैरह सारी चीज़ें आप इस डिस्प्ले के अंदर देख सकते हैं। यहाँ से आप इसको कंट्रोल करेंगे, यहाँ से सारी इन्फॉर्मेशन को देख पाएंगे।
सारी चेक लाइट्स हैं। टॉप में चले जाएंगे तो वहाँ पे और भी अच्छा आपको क्लस्टर देखने को मिल जाएगा। ऐसा कुछ आपको मिलेगा डी कट स्टीयरिंग, सेंटर में निसान की ब्रांडिंग, निसान का लोगो मिलता है, यहाँ पे वाइपर और इधर आपको मिलते हैं हेडलैम्प के सारे कंट्रोल्स। अगर एडजस्टमेंट की बात की जाए तो नीचे आपको दिया गया लीवर जिसके थ्रू आप अपनी स्टीयरिंग को टिल्ट ऊपर नीचे एडजस्ट कर सकते हैं। सेंटर में आपको मिलेंगे एसी के वेंट्स। ये पूरा आपको भाई खाली दिया जा रहा है, इसमें आपको बाद में म्यूजिक सिस्टम लगवाना पड़ेगा। हैजल लाइट का स्विच है, बगल में आपको बूट खोलने का बटन, मैनुअल एसी के कंट्रोल्स, यहाँ पे कुछ स्पेस, नीचे आपको 12 वोल्ट का चार्जिंग आउटलेट, कुछ स्पेस। ये रहा इसका 5 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन, आप इसको ऑटोमेटिक में भी ले सकते हैं। मैनुअल हैंडब्रेक, दो कप होल्डर, यहाँ पे कुछ स्पेस। क्लब बॉक्स की बात की जाए तो वहाँ पे भी आपको काफ़ी अच्छा सा स्पेस मिलता है Nissan Magnite के अंदर। एयरबैग आपको यहाँ पे दो ही मिल रहे हैं फ्रंट में। बाकी ऊपर देखेंगे तो manual day night I R M, sun visor में इधर कोई मिरर नहीं है। अगर को ड्राइवर साइड की बात की जाए तो यहाँ पे दिया जा रहा है। यहाँ पे लाइट के कंट्रोल्स हैं जो कि हेलोजन में रहने वाले हैं। विजिबिलिटी वो भी आपको काफ़ी अच्छी मिलती है Nissan Magnite के अंदर। ये तो हो गई पूरे इंटीरियर की बात। अब चलिए गाड़ी को ऑफ करते हैं, बात करते हैं इसके सेफ्टी फीचर्स और प्राइसिंग की। तो इसके अंदर आपको A B S with E B D, power door locks, child safety locks, anti theft alarm, seat belt warning, engine immobiliser, crash sensor, anti theft device, speed sensing, auto door lock और यहाँ पे आपको मिल रहे हैं दो एयरबैग्स। प्राइसिंग की बात की जाए तो अभी आप देख रहे हैं एक्सी वेरिएंट को मैं जैसा कि वीडियो की स्टार्टिंग में ही बता चुका हूँ, 6 लाख रुपए एक्स शोरूम और लगभग 7 लाख रुपए की आपको ये ऑन रोड लखनऊ पड़ने वाली है। तो भाई 7 लाख रुपए में काफ़ी बढ़िया 4 स्टार की सेफ्टी रेटिंग वाली आपको मिल रही है एसयूवी। अगर आपका बजट है तो आप इसको ले सकते हैं। तो ये थी Nissan Magnite अपने segment की सब कॉम्पैक्ट एसयूवी। कैसी लगी आपको नीचे कमेंट्स में जरूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।